नमस्कार, मैं हूं चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं CB live. ये खबर चर्चित सोंडवा सिक्का कांड से जुड़ी हुई है। अब गुजरात के अहमदाबाद की नार्को यूनिट, जी हाँ, फॉरेंसिक यूनिट जो कि गुजरात सरकार की है, वो तय करेगी कि सोंडवा के तत्कालीन टीआई विजय देवड़ा और तीन पुलिसकर्मियों ने क्या वाकई में सोने के सिक्के जो कि चोरी करने के आरोप हैं एफआईआर के अनुसार, वो वाकई में चुराए हैं या नहीं। क्योंकि गिरफ्तारी के करीब एक दर्जन दिन से ज़्यादा पुलिस रिमांड लिया गया, लेकिन पुलिस दो बार के रिमांड के बावजूद सिक्कों का पता नहीं लगा पाई। और उसके बाद पुलिस ने कोर्ट से इस बात की इजाज़त ली कि उन्हें इजाज़त दी जाए कि वो फॉरेंसिक टेस्ट के ज़रिए, जिसमें नार्को, पॉलीग्राफ और ब्रेन मैपिंग टेस्ट आते हैं, उनके ज़रिए टेक्निकल एविडेंस जुटाएगी। हालांकि कोर्ट में इसकी कितनी वैधता होती है, इस पर कई सवाल हैं, कई फैसले हैं, आ, लेकिन एक मानविक मनोवैज्ञानिक दबाव पड़ता है आरोपी के ऊपर और जो उसकी रिपोर्ट्स होती हैं वो कहीं ना कहीं मायने रखती हैं, इसलिए पुलिस ने ये तय किया है। अब ताज़ी खबर है जो हम आपको ब्रेक कर रहे हैं वो ये है कि अहमदाबाद की फॉरेंसिक लेबोरेटरी ने, जहां पर पॉलीग्राफ, ब्रेन मैपिंग और नार्को टेस्ट होना है चारों पुलिसकर्मियों के, जिसमें टीआई विजय देवड़ा भी शामिल हैं, उसकी डेट इश्यू कर दी है। जी हाँ, डेट जारी कर दी है पाँच अक्टूबर से लेकर अगले चार नवंबर के बीच में समय दिया गया है कि इस पूरे ड्यूरेशन में अलीराजपुर पुलिस इन चारों को वहां पर लेबोरेटरी में ले जाकर इनके फॉरेंसिक टेस्ट करवा ले। ये समय अवधि बाकायदा लेबोरेटरी की ओर से दी गई है, पत्र लिखा गया है एसपी अलीराजपुर को और उसमें ये डेट दी गई है। तो अब अहमदाबाद में ये तय होगा कि नार्को के ज़रिए, ब्रेन मैपिंग के ज़रिए और पॉलीग्राफ टेस्ट के ज़रिए ये क्या वाकई में इन चारों ने सोने के सिक्के चुराए हैं, और अगर चुराए हैं तो वो कहाँ हैं, सच झूठ कितना बोल रहे हैं, ये सब कुछ उच्च तकनीक के द्वारा अब पता किया जा सकेगा। तो ये टेस्ट होंगे, आपको फिर से तारीख बता देते हैं, पाँच अक्टूबर से लेकर चार नवंबर तक की तारीख दी गई है। इस ड्यूरेशन में जाकर पुलिस यहाँ पर लेबोरेटरी में इन चारों को ले जाएगी और इनसे अलग-अलग इनकी ब्रेन मैपिंग होगी, पॉलीग्राफ टेस्ट होंगे और नार्को टेस्ट किया जा सकेगा। इस परमिशन के मिलने के बाद अब बाकायदा अलीराजपुर पुलिस ने जो उच्च विभाग हैं उनको चिट्ठी लिखी है कि अब इसके लिए जो संभावित पाँच छः लाख रुपए का खर्चा है उस बजट को आवंटित किया जाए, ताकि इस सनसनीखेज केस में जिसमें पुलिस की छवि पर खासा बट्टा लगा है, उसमें इन आरोपियों की तकनीकी जांच हो सके। ये विडंबना है कि मॉडर्न इन्वेस्टिगेशन की हम बात करते हैं, लेकिन हमारे मध्य प्रदेश में ऐसी कोई लेबोरेटरी नहीं है। दूसरा, इतने महत्वपूर्ण और सेंसिटिव केस में जिला पुलिस को भोपाल की ओर देखना पड़ रहा है, बजट के लिए देखना पड़ रहा है, ये बड़ी विडंबना की बात है। बहरहाल चूँकि प्रक्रिया है तो ये चिट्ठी लिख दी गई है। अब ये बजट जैसे ही आता है और ये बजट इस तारीख के पहले आएगा तभी काम बनेगा, तो ये बजट कब आता है ये देखने वाली बात होगी। और इस दौरान क्या इनको जमानत मिल जाएगी, आपके मन में ये सवाल भी होगा। तो बिल्कुल जमानत के लिए चारों आरोपी पुलिसकर्मी आवेदन ज़रूर लगाएंगे, इनके जो लॉयर हैं वो आवेदन लगाएंगे। वो ये कहेंगे कि पुलिस गिरफ्तारी के बाद दो दो बार पीआर पुलिस रिमांड लेने के बावजूद भी इनसे कोई रिकवरी नहीं कर सकी है, जिससे साफ जाहिर होता है कि ये निर्दोष हैं, इसलिए इनको जमानत दी जाए। यही तर्क दिया जाएगा जैसा कि दिया जाता है। लेकिन पुलिस को अब जमानत का विरोध करने का एक हथियार मिल गया है। सबसे पहला हथियार अलीराजपुर की ही एक अदालत ने इजाज़त दी थी कि इनका नार्को पॉलीग्राफ और ब्रेन मैपिंग टेस्ट की जाए, और दूसरा वो लेटर जो कि अहमदाबाद की फॉरेंसिक लेबोरेटरी का है, जिसमें उन्होंने समय दिया है कि इस तिथि पर आकर आप इन चारों का ब्रेन मैपिंग करवा सकते हैं। तो जब तक ये प्रक्रिया नहीं हो जाती तब तक जमानत न दी जाए, ये पुलिस की ओर से कोर्ट में बात रखी जाएगी। किसके तर्कों से जुडिशरी कितना प्रभावित होती है, माननीय जज साहब कितना प्रभावित होते हैं, ये लीगल विषय है, इस पर हम कुछ नहीं कह सकते। ये एविडेंस के ऊपर है, इन्वेस्टिगेशन की कमियां या खूबियों के ऊपर निर्भर करता है, केस की परिस्थितियों के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन ये सब कुछ कोर्ट में अब हो सकता है, पुलिस जमानत का विरोध इस आधार पर कर सकती है। तो ताज़ा अपडेट में फ़िलहाल इतना ही। इस मामले पर जो भी अगली अपडेट होगी आपको बताते रहेंगे। बने रहिए आप CB Live के साथ।